मंगेली के लोर में जन्पत में पंच्वाइट चुनाओ के दोरान गजब के धांद लिए चाकर हुई है मामला भालुक होंद्रा पंच्वाइट का बताया जाता है और इस पूरे मामले में राम्स वरूप ने परस्वासन के तमाम अधिकारियों पर मिली भगत का आरोप लगाया है तो वहीं शिकायत मिलने के महिने भर बाद अब जाकर इस पूरे मामले में कलेक्टर ने जात के बाद कारवाई किये जाने की बात कही है प्राव किवारी ये हूँ और नो बजेती दवाओ से या परेशा देखरके उसको सिधा निश्ट करबा दिया गया है जाने करें नहीं प्राप प्राट के यह और इसमें दिशिबिली पिटशन अदिकारी और इसके लाओ परेशाक है अगर अगर अच्छे मामला है और अच्छे समय में आता है तो इसमें आप से करवाई करें रोहित करश्रप ज्यादा जानकारी के साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं रोहित जब फॉर्म भरा था तो जाहे सी वाते तब भी पता ही होगा कि कब्जा धारी है ये कैंडिडेट लेकिन तब कारवाई नहीं हुई जव दिन चुनाव था उस दिन कारवाई रोहित रोहित आप मुझे सुन पा रहे हैं तो लगता है रोहित तक हमारी आवाज नहीं पहुंची दुबारा रोहित से हम जोडने की कोशिश करेंगे तो मुझेली के लोर में जनपत में पंचायद चुनाव के दोरान ये गर्जब की धांदली जागर हुई है मामला भालू खोंद्रा पंचायद का बताया जाता है जहां सरपंच पद के लिए परचा भरने वाले राम स्वरूप पोर्ते का नामांकन आखरी दिन रद्द कर दिया गया वज़ा तो सुनिए वज़ा तो ये है कि अवयत कब जधारी होना इस टैंजिजेट को बताया गया नतीजा ये हुआ कि राम स्वरूप का पतिद्वंदी मेर विरोध सरपंच बन गया इस पूरे मामले में राम स्वरूप ने प्रश्वासन के तमाम अधिकारियों पर मिली भगत का गंभीर आरोप लगाया वही शुकायत मिलने के बाद अब महिने भर बात जाकर इस पूरे मामले में कलेक्टर ने जाँच के बात कारवाई किये जाने की बात कही है मत्तिन जन्वरी के फर्म डाला है और नौ जन्वरी के इसको फर्म नौ बजे रात के निजस्तर दिया प्राकर इस्तिवारी जी है वो वो नौ बजे रात के करीब राजनीती दबाव से या पैसा दे करके उसको सिधा निजस्तर करवा दिया गया है जाने करें नहीं प्राप रिये और इसमें डिस्टली हमारे गुणारा पिठाशन अधिकारी और उसके अलागा पर अधिकारी तो जरूरी कारवाई की जाएगी बारा सवाल ये उपता है कि महिना भर गुजर गया और उसके बाद आज तक कोई कारवाई नहीं की गई जब स्वराज एक्सपेस में कलाक्चर से पूछा तो उन्होंने कहा कि आया है आपके माध्यम से ये मामला अब इसकी जाच की जाएगी जाच के बाद कौन दोशी पाया जाता है उचित कारवाई की जाएगी रोहित करवाई हुई कलाक्चर साहब क्या रहे हैं कि जाच के बाद कारवाई की जाएगी महीने भर से जाच भी नहीं की गई क्या पता दू कि ये जो मामला है मुंगिली जीले के लोरमी इलाके के भालू खुम्रा पंचाथ का है जहाँ पास दो स्वरपंच के प्रत्यासियों ने नामांका नाकिला करने के लिए निधारिट किया गया था जबकि 9 जनवरी को नामांका वाप्षी और इस्क्रूप्नी के ल रहे हैं सर्पंच के उनको बकाईदा चुनास चिन तिया जाता है और उसके उसके लिके सहाँ जब निर्वाचन आयो कि दğरा फिर क्छूनास चिन ने ही क्यों दिया गया जब वो उनकी दावेदारी ही निरस्ट कर दी गए करनी ही थी तो फिर पहले चुनाज से ने क्यों दिया गया क्या पहले जाच परताल नहीं की गई थी क्या रांस वरूट पहले कबज़ाधारी नहीं था कि आचानक से वो कबज़ाधारी हो जाता है क्या कह रहे हैं जिम्मिदार इसको लेकर बिल्कुल इसको प्रूटनी के बाद ही चुनाज से ने जाता है और ऐसा ही इसमें भी हुआ था इसको पाशाथ आज इस्वेल के सर्टिपिकर देते हुए उन्हें पकार इसको जोड़े हुए है जालिष भाटक जी मामला आपके संग्यान में होगा प्रतिक्रिया जीजिए हाजी जी जी हाँ हुम बताइये जवर्ण का इंका आमंगर राध किया गया है कर दो सएब् Really good तो जब्सकर अधिकारी कोश्री गशती है उसको करवा हूं बिल्कुल आप अपरे मामले में शकायद होगी जाहिर सी बात है कि अधु कर दो पर बोल इंडम कि दो नहीं हूँ हान। बॉइज पर बोल सुने नहीं रहे हैं तो जिली के जो जुलाधी कारी है और उनसे बात शीत हुए आपकी? ऐस चाहने बात शीटेश का एका क्या कुछ कहना है? जी कहना है उनका काहना है। पर निवनों साथ नहीं हुआ है भईजी तो आपको क्या लगता है राथ में पिस रदियान्त रोग पिस रदियान्त है बिल्कुल अबी साथन प्रसाथन के साथ प्रधान चाहिए कोई निस सुना ही हो रहा है तो कि अशी ही केस जिला पंचाज मी हुआ था जो नौ समय तब क वो नमबर लेट कर दिया गया सब कोन किस रोट रहा कर गी है तो नारी सिकायत करने के बाद भी ने सुना ही हुआ अगर उपड़े सिकायत की है पंचाज जवाद की अधिकारियों को पर बोले हमारे कोई थिकार नहीं है पर जो इसाथ भी ना धिकारी है वह कुछ कर सकता है कर गी है बहुत शुक्रिया मैं सब बातशीत करने के लिए रोह ताब कर भी शुक्रिया तमान जानकारी के लिए नर्मिदा की सहायत